जी दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ भाई सब बढ़िया होंगे। इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे टी ट्वेंटी ब्लास्ट का, जो आज का मैच खेला जाएगा GLO vs KET, यानी कि gloucestershire vs kent की team के बीच मैच खेला जाएगा। सेवेंटी नाइन्थ मैच रहेगा टी ट्वेंटी ब्लास्ट का, वेन्यू रहेगा काउंटी ग्राउंड ब्रिस्टल के वेन्यू पे मैच खेला जाएगा। अब वेन्यू के हिसाब से आपको इस मैच में कौन से प्लेयर्स team में पिक करने भाई किसको ड्रॉप करना है, कैप्टनसी किसको करनी है, वाइस कैप्टनसी किसको करनी है, वो सारी चीज़ें हम लोग इस वीडियो में देखेंगे। तो अगर आप लोग इस मैच में एक बढ़िया team कॉम्बिनेशन बना के अच्छी विनिंग करना चाहते हो तो भाई वीडियो कंप्लीट देखना, विद स्टैट्स में आपके सामने सारी चीज़ें यहाँ पे क्लियर करने वाला हूँ कि कौन कौन से प्लेयर हमें इस मैच में team में पिक करना और भाई किसको अपनी team से करना है ड्रॉप। तो ध्यान से वीडियो देखना दोस्तों, बिल्कुल भी आपको स्किप नहीं करना। सबसे पहले चैनल पर नए हो तो यार सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आप लोग जरूर ऑन कर लेना, आने वाले किसी भी मैच की वीडियो आपको मिस नहीं करनी है। वीडियो पसंद आई, वीडियो में बताई गई इन्फॉर्मेशन अगर आपको अच्छी लगे तो यार वीडियो को लाइक जरूर कर देना। लाइक में आप लोग काफी ज्यादा कंजूसी करते हो तो यार वीडियो को लाइक कर दिया करो, क्योंकि आपका एक लाइक काफी ज्यादा मोटिवेट करता है। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज, अगर आप लोग हमारे टेलीग्राम के साथ में नहीं जुड़े भाई बहुत कुछ मिस करोगे। तो सबसे पहले आपको टेलीग्राम को ज्वाइन करना है। ये हमारा Telegram Channel है, इसका लिंक आपको नीचे वीडियो के comment सेक्शन में और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दोनों जगह पे मिलेगा, कहीं से भी ज्वाइन कर लेना, टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना। लगभग साढ़े अड़तीस हजार के आसपास मेंबर हमारे Telegram Channel के साथ में ज्वाइन कर रखे भाई। टॉस के बाद में कोई भी अपडेट्स होंगे फाइनल team में, लास्ट मोमेंट अगर कोई भी चेंज किया जाएगा आपको टॉस होने के बाद में सारी अपडेट्स फाइनल team आपको सब कुछ टेलीग्राम पे अपडेट किया जाएगा, तो ज्वाइन करके रखना। comment सेक्शन और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। आगे बढ़ते दोस्तों यहाँ से बात करते हैं मैच के बारे में। सबसे पहले वेन्यू की बात करेंगे तो वेन्यू आपको बता दूं यहाँ पे दोस्तों काउंटी ग्राउंड ब्रिस्टल के वेन्यू पे ये मैच खेला जाएगा, ठीक है। अभी इस वेन्यू पे टोटल फोर्टी फाइव मैच हुए, यानी कि पैंतालीस मैचेज हुए, जहां पे अट्ठारह विन करे हैं फर्स्ट बैटिंग ने, सत्ताईस विन करे हैं सेकंड बैटिंग ने। क्लियर आप लोग एक चीज यहाँ पे देख पाओगे, सेकंड बैटिंग ने ज्यादा विन कर रखे फर्स्ट बैटिंग के कंपेयर ने, मतलब यहाँ पे सेकंड बैटिंग को थोड़ा सा एडवांटेज जरूर मिल सकता है। एवरेज जो स्कोर है लगभग एक सौ चौंसठ के आसपास का है, मतलब यहाँ पे कंडीशंस थोड़ा सा बैट्समैन के फेवर में जाएंगी, लेकिन बड़े स्कोर की उम्मीद नहीं करेंगे, क्योंकि आप लोग एक बार स्कोरिंग पैटर्न में भी देखोगे एक सौ पचास से कम इस वेन्यू पे तेरह बार स्कोर बनाए, तो दूसरी साइड यहाँ पे एक सौ नब्बे प्लस का जो स्कोर है वो केवल आठ बार बना, मतलब एक सौ नब्बे प्लस उतनी बार स्कोर नहीं बना, लेकिन एक सौ पचास से कम तेरह बार, एक सौ पचास से एक सौ उनहत्तर के बीच में बारह और एक सौ सत्तर से एक सौ नवासी के बीच में भी बारह बार स्कोर बना। तो एक एवरेज स्कोर की अगर हम लोग बात करें तो वो मेरे हिसाब से हो सकता है दोस्तों एक सौ साठ से एक सौ सत्तर के बीच में स्कोर I think यहाँ पे आपको जरूर देखने को मिल सकता है। एक सौ नब्बे के हिसाब से आपको team नहीं बनानी, आपको जो team सेलेक्ट करनी है वो एक सौ साठ एक सौ सत्तर के स्कोर के हिसाब से करना, बाकी अगर बनने को एक सौ नब्बे प्लस भी बनेंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो वेन्यू के स्टैट्स के हिसाब से दोस्तों शायद उतनी ज़्यादा बैटिंग के फेवर में चीज़ें आपको जाती हुई ना दिखे। उसके बाद में आगे बढ़ेंगे, यहाँ से रिसेंट मैचेस की बात करते हैं। दोनों टीम्स के बीच में आप लोग देख पाओगे यहाँ पे अगर मैं इस वेन्यू पे बात करूंगा तो भाई लास्ट मैच जो हुआ था वो S O M versus G L S के बीच में हुआ था, जहाँ पे एस ओ एम की team ने अस्सी रन से मैच की विन किया, लेकिन एस ओ एम की team ने फर्स्ट बैटिंग में बहुत बड़ा स्कोर किया था दो सौ इकतीस रन का। सेकंड मैच देखोगे एम डी एक्स की team ने एक सौ उनतालीस करे, जी एल एस की team ने यहाँ पे एक सौ चालीस बना के चेज कर दिया था तीन विकेट पे, लेकिन ये एक सौ चालीस चेज भी लगभग साढ़े अट्ठारह ओवर के अंदर किया था, मतलब चेज करते टाइम भी बैटिंग मुझे कुछ उतनी ज़्यादा खास देखने को नहीं लगी।
थर्ड मैच में देखोगे ये भैया वुमेन वाला मैच है, ठीक है। यहाँ पे सीएस की टीम ने 135 करे थे, डब्ल्यूएस ने एक करे थे। अब लोग इसके बारे में बात नहीं करेंगे क्योंकि वुमेन के मैच को मेंस के मैच के साथ में कंपेयर नहीं कर सकते। लेकिन पिछले दो दो मैच इस वेन्यू पे हुए, उनमें देखो एक लास्ट जो मैच है उसमें तो काफी बड़ा स्कोर बना फर्स्ट बैटिंग के द्वारा, लेकिन सेकंड मैच में देखोगे उतना बड़ा स्कोर यहाँ पे नहीं बना था, ठीक है। अब दो सौ इकतीस कोई टीम अगर चेज करने उतरेगी तो भाई उसकी तो इसी प्रकार की कुछ हालत देखने को मिलेगी जैसा कि यहाँ पे जीएलएस सीएस की टीम की हुई, यानी कि एक सौ इक्यावन के स्कोर पे पूरी टीम ऑल आउट होकर गई, ठीक है। लेकिन अगर इस वेन्यू पे 160 170 तक का स्कोर बनेगा तो डेफिनेटली यहाँ पे सेकंड बैटिंग करने वाली जो टीम रहेगी वो चेज कर सकती है। उसके बाद में दोनों टीम्स के अगर इस वेन्यू पे परफॉर्मेंस की बात करेंगे तो जीएलएस की टीम ने इस वेन्यू पे 10 मैच खेले, यानी कि gloucestershire की टीम ने, जिसमें से 50 परसेंट उनका विन परसेंटेज है, जबकि केटी की टीम देखोगे छह मैच में केवल 33 परसेंट उनका विन परसेंटेज आपको मिलेगा। तो मतलब कहीं ना कहीं इस वेन्यू पे जो gloucestershire यानी कि जीएलओ की जो टीम रहेगी वो ज़्यादा बेहतर परफॉर्मेंस करके जा सकती है। उसके बाद में दोस्तों आगे चलते हैं, हेड टू हेड मैचेस की बात करें तो दोनों टीम्स के बीच में आप लोग देख पाओगे यहाँ पे चौदह मैचेज हुए। जीएलओ यानी कि gloucestershire की टीम ने नौ मैच विन करे तो वहीं पे केंट की टीम ने केवल पांच मैच विन करे। अब इस वेन्यू पे थोड़ा सा एडवांटेज मैं gloucestershire की टीम को जरूर देने वाला हूं, क्योंकि भाई केंट के कंपेयर में जीएलओ की टीम का परफॉर्मेंस इस वेन्यू पे काफी अच्छा होता है। टाई यहाँ पे कोई भी मुकाबला नहीं हुआ दोनों टीम्स के पिछले अगर तीन मैचेस की बात करें तो इस मैच में केंट की टीम ने सात विकेट से मैच को विन किया था, जीएलओ ने पांच रन से, और यहाँ पे भी जीएलओ की टीम ने छह विकेट से मैच को विन किया। पिछले तीन मैच में से दो मैच यहाँ पे विन करे जीएलओ की टीम ने और एक सिंगल मैच यहाँ पे केटी की टीम यानी कि केंट की टीम ने विन किया। तो थोड़ा सा फेवरेट मेरे हिसाब से यहाँ पे जीएलओ यानी कि gloucestershire की टीम जरूर हो सकती है। उसके बाद में दोस्तों आगे बढ़ते हैं, यहाँ से बात करते हैं gloucestershire की प्लेइंग इलेवन के बारे में। ध्यान से देखना, सभी प्लेयर के स्टैट्स आपको बताने वाला हूँ, कोई भी चीज मिस नहीं करनी। सबसे पहले बेन वेल्स ने जो कि लास्ट मैच में ओपनिंग करी थी दस रन करते, एम हमून देखोगे एक सौ उनहत्तर रन से साढ़े चौबीस के आसपास का एवरेज है। तो दोनों ओपनर्स की फॉर्म जो है वो उतनी कुछ बढ़िया नहीं है। बी चार्ल्स छह मैच में एक सौ पिचासी रन से तीस का एवरेज है, एक विकेट इनके नाम है, साढ़े चार ओवर के आसपास इन्होंने गेंदबाजी करवाई है, अब तक खेले गए छह मैच के अंदर, ठीक है। तो मेरे हिसाब से उतने रेगुलर गेंदबाजी भी आपको करते हुए नहीं दिखेंगे। अगर किसी मेन गेंदबाज की पिटाई होगी तो शायद बीच में एक दो ओवर डालने जरूर आ सकते हैं, लेकिन अगर आप लोग टीम में पिक करो तो भाई सिर्फ एज ए बल्लेबाज टीम में पिक करना, बाकी गेंदबाजी करें और विकेट निकाल दे तो आपके लिए प्लस पॉइंट हो जाएगा। ओलिवर प्राइस सात मैच एक सौ चौंतीस रन से दस विकेट इनके नाम है, साढ़े तेरह के आसपास इन्होंने ओवर गेंदबाजी करवाई है। मतलब ये गेंदबाज आपको एक प्रॉपर गेंदबाजी डाल के दे सकता है। मिनिमम इनके दो ओवर आप लोग मान के चलो, बैटिंग में भी थोड़ा सा ऊपर आएंगे तो वहां पर भी आपको अच्छी परफॉर्मेंस करके देके जा सकते हैं। नीचे आओगे जैक टेलर, सात मैच में दस का एवरेज है, बैटिंग में उतना कुछ खास है नहीं, गेंदबाजी में भी सिर्फ अब तक सात मैच में दो ही ओवर की गेंदबाजी करवाई है, तो मेरे हिसाब से गेंदबाजी से भी उतने इंपॉर्टेंट आपके लिए नहीं बनेंगे। जेम्स वर्सेस जो कि रहेंगे विकेट कीपिंग सेक्शन के प्लेयर, साढ़े नौ के आसपास एवरेज है, उतनी कुछ खास फॉर्म नहीं है। डैनी लैम चार मैच में दो विकेट इनके नाम है, पंद्रह ओवर की गेंदबाजी, बैटिंग में उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं है, लेकिन गेंदबाजी देखोगे तो चार मैच में पंद्रह ओवर की करवाई है, मतलब हर मैच में ऑलमोस्ट मान के चलो अपने चार ओवर यहाँ पे कंप्लीट करे तो एक मेन गेंदबाज आपको मिलेगा, स्टार लगा लेना, जिसके साथ में आप लोग जरूर जा सकते हो। देखो सिलेक्शन बेस अगर आपको जाना है तो फिर तो भाई स्टैट्स आपके लिए कोई मायने नहीं रखने वाले, ठीक है। लेकिन अगर आप लोग स्टैट्स के बेस पे टीम बनाना चाहोगे ना तो एक दो प्लेयर आपको कम सिलेक्शन वाले जरूर पिक करके चलने पड़ेंगे, ये ध्यान रखना, ठीक है। उसके बाद में जफर गोहर पांच मैच में चार विकेट है, लगभग उन्नीस ओवर की गेंदबाजी, ये भी अपने ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट यहाँ पे चार ओवर कंप्लीट कर सकते हैं अगर एक स्टार्ट इनको बढ़िया मिल जाए। एम टेलर इक्कीस ओवर में यहाँ पे छह विकेट इनके नाम है। डेविड पाई ने सत्ताईस ओवर की गेंदबाजी करवाई है, दस विकेट इनके नाम है, ऑलमोस्ट अपने चार ओवर कंप्लीट करेंगे। टॉम स्मिथ लगभग बाईस ओवर की गेंदबाजी सात मैच में और आठ विकेट इनके नाम है। अब देखो इनके जो मेन गेंदबाज रहेंगे वो यहाँ से डेविड पाइने रहेंगे, टॉम स्मिथ रहेंगे, ठीक है। उसके बाद में एम टेलर रहेंगे, डैनी लैम मेरे हिसाब से इंपॉर्टेंट रहेंगे। उसके बाद में जड गोहर, ठीक है। ये पांच इनके मेन गेंदबाज है। अब देखो मान लीजिए इनमें से किसी की पिटाई होगी तो ओलिवर प्राइस सबसे पहली ऑप्शन रहेगी जो कि आपको एक पार्ट टाइमर के रूप में गेंदबाजी करते हुए दिखेंगे। और किसी की अगर ज़्यादा पिटाई होगी तो फिर यहाँ पे आपको चार्ल्स वर्थ या फिर भैया जैक टेलर एक दो ओवर निकालते हुए दिखेंगे। अदरवाइज ये इनके पांच मेन गेंदबाज है, इनमें से किसी की पिटाई होती है तो फिर आपको सीधा सीधा ओलिवर प्राइस बीच में एक दो ओवर डालते हुए जरूर दिख सकते हैं। तो ये चीज़ आपको स्पेशली ध्यान रखनी है क्योंकि ये प्लेयर आपके लिए बैटिंग के साथ साथ भाई गेंदबाजी से भी इंपॉर्टेंट जरूर बन जाएगा। उसके बाद में बैटिंग के हिसाब से देखोगे एम महमूद, चार्ल्स वर्थ या फिर ओलिवर प्राइस। ओलिवर प्राइस तो मेरे हिसाब से कंफर्म है। अब हमूद या फिर चार्ल्स वर्थ में थे आप, आपको जो है कोई एक प्लेयर पिक करना जो आपको ठीक लगे। बाकी जैक टेलर या फिर जेम्स बर्से, इनमें से भी आपको कोई एक प्लेयर अपने हिसाब से सेलेक्ट करना है। बाकी गेंदबाजी के अंदर आओगे यहाँ से देखो डेविड पाई ने इंपॉर्टेंट रहेगा भैया, टॉम स्मिथ, ये दो प्लेयर आप लोग जरूर रख के चलोगे। यहाँ से लेना चाहो तो भाई एम टेलर के साथ में भी जा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। बाकी गोहर ने भी काफी अच्छी गेंदबाजी करवाते हुए यहाँ पे चार विकेट्स लिए। तो सभी प्लेयर के स्टेट्स आपके सामने, अब आपको जिस प्लेयर को टीम में पिक करना भाई कर सकते हो। गेंदबाजी इनको बता दी, अब आप लोग खुद से समझ सकते हो कि कौन इनके मेन गेंदबाज बन पाएंगे। उसके बाद में आगे चलते यहाँ से एक बार कैंट की टीम की बात करते हैं, फिर अपना टीम कॉम्बिनेशन बनाएंगे। तो कैंट के साइड से मुझे ये जो है ओपनिंग करेंगे, छब्बीस का एवरेज है। डी बेल रेमंड ये तगड़े प्लेयर है, साढ़े उनतालीस का एवरेज भी है और आठ मैच में तीन सौ तेरह रन भी कर चुके हैं, मतलब काफी तगड़ी फॉर्म में आपको दिखेंगे। जोई डेनली जो कि काफी खतरनाक प्लेयर है, साढ़े इकतालीस का एवरेज है, दो सौ अड़तालीस रन ऑलरेडी आठ मैच में लगा चुके हैं, जिसमें लगभग बारह ओवर की गेंदबाजी भी है और भैया एक विकेट भी इनके नाम है, ठीक है। आपको जो है कैंट के पास में बॉलिंग में बहुत सारी ऑप्शंस मिलेगी। जॉर्जिया लिंडे जो कि नॉर्मली ऑलराउंडर सेक्शन के प्लेयर है, बट ये भैया बैटिंग में ऊपर आ रहे हैं, हो सकता है इस मैच में सैम बिलिंग्स भी ऊपर आ जाए, वो चीज ध्यान रखना। जॉर्डन कॉक्स इनके पास में बहुत अच्छी ऑप्शन है, ये इनसे भी ऊपर बैटिंग करवा सकते हैं। तो देखो इनका बैटिंग ऑर्डर चेंज हो भी सकता है, ठीक है। आठ मैच में पिचासी रन से लिंडे की परफॉर्मेंस उतनी खास नहीं है अगर मैं बैटिंग के हिसाब से बात करूंगा, लेकिन गेंदबाजी में सत्ताईस ओवर डाले और पांच विकेट इनके नाम है। एज ए मेन गेंदबाज खेलेंगे, बल्लेबाजी ऊपर करेंगे, आपके लिए प्लस पॉइंट बनेगा। सैम बिलिंग्स मेरे फेवरेट प्लेयर है, थोड़ा सा ऊपर बैटिंग करे तो शायद अपनी टीम के लिए ज़्यादा बेहतर यहाँ पे परफॉर्मेंस दे सकते हैं। आठ मैच में एक सौ आठ रन से साढ़े पंद्रह का एवरेज है। जॉर्डन कुक साढ़े तेईस का एवरेज है। जैक लेनिंग देखोगे उतनी तगड़ी फॉर्म में है नहीं, केवल साढ़े इक्कीस का एवरेज है। आठ मैच में वो भी पिचासी रन है, भाई कुछ खास रन नहीं है, लेकिन साढ़े इक्कीस का एवरेज तब है जब ये नोट आउट गए, अदरवाइज इनका एवरेज आपको दस या फिर ग्यारह के आसपास ही मिलेगा, ठीक है। उसके बाद में देखोगे दस ओवर गेंदबाजी भी करवाई है, बट सिर्फ दो विकेट इनके नाम है, तो गेंदबाजी में भी उतनी कुछ खास फॉर्म नहीं है और एक रेगुलर गेंदबाज नहीं है, बीच में जरूरत पड़ती है तो एक दो ओवर डालने आ सकते हैं। स्टेवर्ट रहेंगे, आठ मैच में लगभग छब्बीस ओवर की गेंदबाजी एज ए मेन गेंदबाज खेलेंगे और बारह विकेट्स भी निकाल रखे, काफी अच्छी फॉर्म में दिखेंगे। फ्राड ग्लासन रहेंगे, बारह ओवर में पाँच विकेट इनके नाम है। हर मैच में अपने चार ओवर इन्होंने कंप्लीट करे तो ये गेंदबाज आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा। स्टार लगा लेना, पूरे चार ओवर करता हुआ आपको दिख जाएगा। केन रिचर्डसन इंपॉर्टेंट चार ओवर मान के चलो, छह मैच में सात विकेट भी है, लगभग बाईस ओवर की गेंदबाजी भी करवाई है। एम होगन देखोगे इकतीस मैच में इकतीस ओवर डाल के तेरह विकेट्स इनके नाम है। अब इनके जो मेन गेंदबाज है, सबसे पहले उनके बारे में बात करेंगे तो यहाँ से एम होगन रहेंगे, केन रिचर्डसन रहेंगे भाई, फ्रेड ग्लासन रहेंगे, स्टेवर्ट रहेंगे, ये चार इनके मेन गेंदबाज है। बाकी पांचवा जो ऑप्शन रहेगा वो जॉर्जिया लिंडे। मेरे अकॉर्डिंग ये पांच इनके मेन गेंदबाज है जिनको चार चार ओवर कंप्लीट करने चाहिए। किसी की पिटाई होगी तो यहाँ से आप लोग देख पाओगे इनके पास में लैनिंग के ऑप्शन है और जोए डेलनी के ऑप्शन है। ये फिर बीच में आपको एक दो ओवर की गेंदबाजी करते हुए दिख सकते हैं, ठीक है। अकॉर्डिंग टू बैटिंग अगर मैं बात करूँ तो मेरे हिसाब से जो इंपॉर्टेंट पिक्स है, सबसे पहले डी बेल रेमंड रहेंगे, जहाँ से जोए डेलनी रहेंगे। ये दो प्लेयर तो आपकी टीम में जरूर आपको लेके चलने, ठीक है। अगर यहाँ पे जॉर्जिया लिंडे की जगह पे सैम बिलिंग्स ऊपर बैटिंग करने आए तो मेरे हिसाब से फिर बिलिंग्स आपके लिए इस मैच के एक अच्छी और आपके लिए बहुत बेहतर यहाँ पे डिफरेंशियल पिक जरूर बन सकते हैं। तो ये स्टेट्स है दोस्तों कैंट की टीम के प्लेयर्स के, सभी के स्टेट्स आपके सामने है, अच्छे से रीड करना। वेन्यू के स्टैट्स आपको पीछे मैंने सारे बता दिए, कितना स्कोर बन सकता है उस हिसाब से आपको अपना टीम सिलेक्शन करना है। और अभी हम लोग चलते हैं अपनी फाइनल टीम पे, किस प्रकार आप लोग टीम सेट करोगे वो एक बार आपको दिखा देता हूँ। लेकिन उससे पहले अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो भाई जल्दी एक लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिएगा। आगे आने वाले किसी भी मैच की आपको वीडियो जो है वो मिस नहीं करनी है। अब यहाँ से बात करते हैं टीम सिलेक्शन की, तो विकेट कीपिंग सेक्शन में सबसे पहली ऑप्शन आपके पास में जेम्स बर्सी की रहेगी, जॉर्डन कोक्स है, बी वेल्स रहेंगे जो कि ओपनिंग करने वाले प्लेयर है। एक ही मैच खेला केवल दस रन कर पाई, तो आपके लिए एक अच्छी यूनिक पिक हो सकती है। सिलेक्शन भी देखोगे केवल सात परसेंट है, लेकिन जो प्लस पॉइंट है वो ही है कि भैया ओपनिंग करने वाले प्लेयर है और सबसे डिफरेंशियल पिक रहेंगे, क्योंकि बहुत कम बंदे इस प्लेयर को अपनी टीम में ट्राई करने वाले हैं। नॉर्मली बता दो स्मॉल लीग में तो मेरे हिसाब से कोई भी बंदा इनको ट्राई नहीं करेगा। रिस्क टेकर हो, अगर आप लोग अपनी टीम में रिस्क ले सकते हो तो भाई बी वेल्स के साथ में जा सकते हो। फिलहाल मैं सैम बिलिंग्स को टीम में रखूंगा और अगर आप लोग चाहो यहाँ पे कोक्स भी आपके लिए एक अच्छी ऑप्शन हो सकते हो तो इनके साथ में जा सकते हो, नो डाउट, ठीक है। बैटिंग सेक्शन में आओगे सबसे पहले यहाँ से जोए डेनली, डी बेल रेमंड और भैया बी चार्ल्सवर्थ, ये मेरे तीन कॉमन पिक्स हैं। एम हमूद भी जो कि आपको ऊपर बैटिंग करते हुए दिखेंगे, ट्राई कर सकते हो, नो डाउट काफ़ी अच्छी फॉर्म में आपको मिलेंगे। और मुया की बात करें तो भाई इनका सिलेक्शन देखोगे तो केवल तीस परसेंट है। हो सकता है मैच स्टार्ट हो उस टाइम तक इनका सिलेक्शन आपको पैंतीस चालीस परसेंट देखने को मिले। एज ए यूनिक अपनी टीम में ट्राई करना, ओपन करने वाले प्लेयर है, अच्छी फॉर्म में भी है, बहुत कम बंदे ट्राई करेंगे तो अगर चलेंगे तो आपके लिए एक अच्छी यूनिक पिक बन के जरूर निकल सकते हो। उसके बाद में नीचे उतने कुछ खास ऑप्शन नहीं मिलेगी। ऑलराउंडर डिपार्टमेंट में ओलिवर प्राइस रहेंगे, जैक लेनिंग जो कि गेंदबाजी से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बल्लेबाजी थोड़ा नीचे करेंगे। उसके बाद में एम टेलर भैया, जॉर्जिया लिंडे जो कि ऊपर बैटिंग कर रहे हैं प्लस गेंदबाजी से इंपॉर्टेंट रहेंगे, तो मेरे हिसाब से आपके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट पिक हो सकते हैं। बाकी अगर देखो जैसे ही इनका टॉस के बाद में लाइनअप्स आएगी ना तो इनका बैटिंग ऑर्डर अपने पास में श्योर हो जाएगा। उस हिसाब से अगर इनको टीम से ड्रॉप करना पड़ेगा तो आपको बताऊंगा, लेकिन फिलहाल अभी जो है हम लोग यहाँ पे जॉर्जिया लिंडे के साथ में चलेंगे। जेड गोहर आपके लिए एक अच्छी यूनिक पिक हो सकती है, ट्राई करना चाहो कर सकते हो। उसके बाद में बॉलिंग सेक्शन के अंदर आओगे, यहाँ से एम होगन, डेविड पाइने, जी स्टेवर्ट ये, ये देखो काफ़ी इंपॉर्टेंट पिक्स है, ठीक है। और अब आप लोग यहाँ से देखो टॉम स्मिथ को लेना चाहो तो टॉम स्मिथ को ट्राई कर सकते हो, फराद ग्लासिन को लेना चाहो जो कि अपने लगातार चार चार ओवर की कंप्लीट गेंदबाजी करवा रहे हैं, इनके साथ में जा सकते हो। फिलहाल मैं केन रिचर्डसन के साथ में जाऊँगा। और अगर आपको रिचर्डसन को नहीं रखना, कोई बैटिंग सेक्शन का प्लेयर चाहिए तो भाई बैटिंग सेक्शन से मुयाइए, फिर आप लोग यहाँ पे एम हमोन को ले सकते हो, या फिर आप लोग ऑलराउंडर सेक्शन से जैक लैनिंग के साथ में थोड़ा सा सेफली खेल सकते हो। ये चॉइस आपकी रहेगी, अपने हिसाब से देख लेना जो भी प्लेयर आपको ठीक लगे। फिलहाल मैं रिचर्डसन के साथ में जाऊँगा। तो मेरा जो ग्यारह प्लेयर का टीम कॉम्बिनेशन है दोस्तों वो अभी आपके सामने है। अपने अकॉर्डिंग कोई भी अगर आपको चेंज करना भाई कर सकते हो। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की बात करें, अगर ऊपर बैटिंग करेंगे जॉर्जिया लिंडे तो आपके लिए प्लस पॉइंट हो जाएगा, तो यहाँ से आप लोग फिर इनको एज ए कैप्टन ट्राई कर सकते हो। फिलहाल अगर आपको ज़्यादा सेफली खेलना है तो मेरे हिसाब से जोई डेनली आपके लिए बहुत अच्छे पिक हो सकते हैं, ओलिवर प्राइस, ठीक है, ये आपके लिए तगड़ी पिक्स रहेंगे। उसके बाद में डिफरेंशियल में अगर आपको ट्राई करना तो आप लोग यहाँ पे डेविड पाइने के साथ में जा सकते हो, होगन के साथ में जा सकते हो। जॉर्जिया लिंडे बता चुका हूँ आपके लिए एक इंपॉर्टेंट पिक बन सकते हैं, क्योंकि बैटिंग ऊपर करेंगे तो भाई वहाँ पर भी थोड़े बहुत रन करके दे सकते हैं, ठीक है। और गेंदबाजी प्रॉपर ये चार ओवर अपने डाल के जा सकते हैं। अगर पिटाई नहीं होगी डेफिनेटली चार ओवर करेंगे, अगर स्टार्टिंग में कुछ ज़्यादा पिटाई हो जाए तो हो सकता है फिर इनके ओवर कट भी हो सकते हैं, ठीक है। बाकी ये फिलहाल मेरा ग्यारह प्लेयर का टीम कॉम्बिनेशन है, जहाँ पे कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी की अगर मैं बात करूँ तो मेरी टीम में फिलहाल जोई डेनली एज ए कैप्टन रहेंगे, यहाँ से ओलिवर प्राइस को एज ए वाइस कैप्टन मैं अपनी टीम में रखने वाला हूँ। चॉइस आपकी है, दोनों में को रोटेट भी कर सकते हो, कैप्टनसी प्राइस को करके वाइस कैप्टनसी जोई डेनली को भी ट्राई कर सकते हो। उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपने कंप्लीट वॉच किया होगा। भाई पसंद आए तो यार वीडियो को लाइक जरूर कर देना, चैनल सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लेना, कोई भी वीडियो आगे अपलोड होगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा और किसी भी मैच की वीडियो आपको मिस नहीं करनी है। मिलते हैं फिर अगले मैच की वीडियो में। उम्मीद करता हूँ आप लोग इस मैच में एक बढ़िया टीम कॉम्बिनेशन बनाओगे और आपकी टीम अच्छा परफॉर्म जरूर करेगी।